तो आप सोच रहे होंगे कोई भी जो है फेक फॉलोअर्स क्यों खरीदेगा, तो उसका रीज़न ये होता है कि जितने भी सेलिब्रिटीज़ हैं या जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं उनको पता है कि जो आम जनता है वो सिर्फ और सिर्फ भेड़ चाल चलती है। यानी कि अगर उन्होंने कोई Instagram पेज ऐसा देखा जिसको बहुत से लोगों ने फॉलो ऑलरेडी कर रखा है, तो कोई भी नया यूज़र आएगा वो भी उस पेज को फॉलो करेगा। And the same goes for all the social media accounts. अगर जो यूट्यूब है जिस पे ऑलरेडी अगर मिलियन में सब्सक्राइबर्स होंगे तो कोई अगर नया यूज़र आएगा तो वो भी उसको सब्सक्राइब कर लेगा, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ जो है वो भेड़ चाल मेंटेलिटी है कि आपने देखा कोई चीज़ ऑलरेडी ट्रेंडिंग में है तो आप भी उसको फॉलो करने लग जाओगे। और ये जो चीज़ें हैं ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स और सेलिब्रिटीज़ जितने भी हैं उनको ऑलरेडी पता होता है, तो वो इसलिए जो है ज़्यादा से ज़्यादा फेक अकाउंट्स खरीदते हैं या फॉलोअर्स खरीदते हैं ताकि जो एक्चुअल में उनके जो जेन्युइन फॉलोअर्स हैं उसकी उसके काउंट में एक्चुअली इजाफा हो सके या बेसिकली उनका काउंट बढ़ सके। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कैसे मैंने सिर्फ तीन सौ रुपये में बारह सौ Instagram followers खरीदे। अगेन आप सुनकर चौंक जाओगे कि Instagram followers जो है आप खरीद भी सकते हो। तो नॉट ओनली Instagram followers, जितने भी सोशल मीडिया जो अकाउंट्स होते हैं उस पर या तो फॉलोअर या सब्सक्राइबर्स जो हैं आप खरीद सकते हो या एक्चुअली में ख़रीदे जाते हैं। अगेन क्या ये लीगल है क्या ये इलीगल है मैं उसके बारे में नहीं जाना चाहूँगा इस टाइम पे। मैं सिर्फ़ और सिर्फ जो है उनकी डिटेल्स वगैरह के बारे में बताना चाहूँगा। अगेन आपने जो है पास्ट में देखा होगा कि बहुत से सेलिब्रिटीज़ हैं जो कि इस केसेस में पड़े हैं जिसमें पता चला है कि इन्होंने बहुत से अपने सब्सक्राइबर्स या फॉलोअर्स ख़रीदे थे। सिर्फ सब्सक्राइबर्स और फॉलोअर्स ही नहीं, इनफैक्ट जो इनके जो लेटेस्ट रिलीजेज़ होते हैं उस पर जो बहुत सारे लाइक्स या कमेंट्स आप देखते हो वो सिर्फ़ और सिर्फ ख़रीदे गए होते हैं। तो अगेन बहुत से लोग हैं वो बोलते हैं ये जो ख़रीदे हुए अकाउंट्स हैं उनको एक एक्चुअली फ़ेक अकाउंट्स की जो श्रेणी में रखते हैं या बोलते हैं एक्चुअली ये जो बॉट अकाउंट्स हैं। लेकिन मोस्ट ऑफ देम एक्चुअली अगर देखोगे तो वो बॉट अकाउंट्स नहीं होते हैं, वो रियल अकाउंट्स होते हैं। तो वो रियल अकाउंट कैसे जो हैं एक्चुअली वो कैसे बिक बिक जाते हैं उन सब के बारे में थोड़ी बहुत जो डिटेल है वो शेयर करने की कोशिश करूँगा। अगेन जो भी इस वीडियो में बताऊंगा वो सिर्फ एक ऐसा तरीका नहीं है कि सिर्फ वही मार्केट में चल रहा हो, बहुत से डिफरेंट तरीके चल रहे होंगे और बहुत से ऐसे जो तरीके हैं वो आते जाते रहते हैं जिसमें कि फॉलोअर्स वगैरह ख़रीदने के या सब्सक्राइबर्स ख़रीदने के दावे किए जाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरी पुरानी वीडियो है उसको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है जितने भी कमेंट्स आते हैं उसको रिप्लाई करने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ। और अगर मैंने आपको रिप्लाई नहीं किया तो इस वीडियो में कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। अब सबसे पहले बात करते हैं कुछ ऐसे जो Instagram followers की जिन्होंने एक्चुअली जिनमें लगभग 50 से 60 परसेंट तक के जो हैं जो फेक अकाउंट्स होते हैं, यानी कि बॉट अकाउंट्स होते हैं या खरीदे हुए अकाउंट होते हैं बेसिकली। तो ये जो वीडियो है ये ऑलरेडी यहाँ पे है, आप देख सकते हो। मैं इस वीडियो को प्ले नहीं करने वाला हूँ क्योंकि जो इस वीडियो को मैं ज़्यादा खींचना नहीं चाहता हूँ। लेकिन हाँ, ये वीडियो है, इसमें बताया गया कैसे जो आप फेमस सेलिब्रिटीज़ हैं, जो कि आप देखते हो लगभग 140 से 150 मिलियन जिनके फॉलोअर्स हैं Instagram पे, उसमें से लगभग 50 से 60 परसेंट तक जो अकाउंट्स है वो सिर्फ और सिर्फ फेक होते हैं। तो इस वीडियो को देखो। अब बात करते हैं मेरे Instagram अकाउंट की, जिस पे एक्चुअली मैंने फॉलोअर्स खरीदे थे। तो ये वाला अकाउंट है, ये वाला अकाउंट जो है मैंने सिर्फ और सिर्फ इसी पर्पज़ के लिए एक दिन पहले ही बनाया था, ताकि मैं टेस्ट करना चाहता था कि ये जो चीज़ें होती हैं वो जेन्युइन है कि नहीं है। तो इस पे सिर्फ उस टाइम पे जब इनफैक्ट मैंने ख़रीदा था तब एक भी पोस्ट नहीं थे, इस पे ज़ीरो पोस्ट था। और जो जितने भी आप फॉलोअर आज की डेट में देख रहे हो इसमें लगभग एक हज़ार पैंसठ फॉलोअर्स दिखा रहा है। तो जब मैंने ख़रीदा था लगभग तीन सौ रुपये में मुझे जो है बारह सौ फॉलोअर्स मिले थे। और उसमें थोड़ा बहुत जो वो क्लेम करते हैं कि आपके लगभग दस परसेंट जो फॉलोअर हैं वो ड्रॉप हो सकते हैं लगभग एक से दो हफ्ते में। तो ऑलमोस्ट आई थिंक इसको जब मैंने परचेज़ किया था इसको लगभग लगभग आई थिंक दो से तीन हफ्ते ऑलरेडी हो चुके हैं। समवेयर अराउंड मैंने दिवाली के आसपास जो है इसको ख़रीदा था, और सिर्फ इसलिए ख़रीदा था ताकि मैं एक्चुअली एक वीडियो बना सकूँ इसके ऊपर ये देखने के लिए कि हाँ ये जो चीज़ें हैं एक्चुअल में जेन्युइन है, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ सुनते हो और एक्चुअल में ये जेन्युइन नहीं है। और इस वीडियो को बनाने का एक पर्पस ये भी है कि बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो आजकल जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बनना चाहते हैं और उसके चक्कर में वो थोड़ा बहुत शॉर्टकट भी अपनाना चाहते हैं। तो इसके लिए वो क्या करते हैं, वो ऑलरेडी जो ऐसे Instagram पेजेस हैं जिस पे बीस से तीस हज़ार तक के फॉलोअर्स होते हैं वो उनको ख़रीद लेते हैं। ठीक है, तो ख़रीदना कोई बुरी बात नहीं है। जो अच्छे जो Instagram अकाउंट्स हैं और जो आपके एक्चुअली स्किल सेट से मैप करते हैं, जिससे आपको लगता है कि आपको जो फ़ायदा हो सकता है, तो उसको ख़रीदने में कोई बुराई नहीं है। लेकिन आप जस्ट इमेजिन कीजिए कोई अगर आपको अपना Instagram जिस पे बीस से पच्चीस हज़ार बॉट फॉलोअर्स हो या फेक फॉलोअर्स है वो आपको बेच दे लगभग दस से पंद्रह हज़ार रुपये में, तो उस केस में जो आपके पूरे से पूरे जो आपके पूरे पैसे हैं वो वेस्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो सिर्फ उसी चीज़ों की अवेयरनेस के लिए ये वीडियो बनाने का एक मकसद वो भी था। तो अब आते हैं वेबसाइट पे। तो ये जो वेबसाइट है शॉपी इंडोनेशिया की वेबसाइट है। अगेन आई थिंक आप में से बहुत से लोगों को ऑलरेडी जो मेरी पुरानी वीडियो देख रहे हैं उनको पता होगा कि मैं अभी इंडोनेशिया में रह रहा हूँ। तो मोस्टली जो भी ई कॉमर्स वेबसाइट्स हैं वो मैं इंडोनेशिया की यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे बहुत से जो वेबसाइट्स हैं वो ऐसे हैं ई कॉमर्स के वेबसाइट जहाँ पे आप बड़े आराम से subscribers, Instagram followers, Facebook followers, page followers, बहुत सी चीज़ें खरीद सकते हो। And not only here, in fact आप इंडिया में भी देखोगे या आप देखोगे बहुत से एडवर्टीजमेंट चल रहे हैं जिसमें बहुत बहुत दावे किए जाते हैं कि आप ये सब चीज़ें खरीद सकते हो, तो वो एक्चुअल में जेन्युइन होती हैं, वो आपको जो चीज़ें बेचते हैं। अगेन कुछ जो हैं वो स्कैम भी होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं कि वो आपसे पैसे ले लेते हैं और उसके बाद जो आपका नंबर या जो जिस भी जिससे भी जिस भी मीडियम से आपने उन्हें कांटेक्ट किया होता है वो ब्लॉक कर देते हैं। तो वो एक अलग लेवल का स्कैम है, उसके बारे में जो है अगेन फिर कभी डिफरेंट वीडियो में बात करेंगे। तो अब आते हैं इसकी कॉन्वर्सेशन पे। आप देखोगे तो लगभग जो मैंने ये वाला देखा था इनका प्रोडक्ट और जिसका कि प्राइस यहाँ पे दिखा रहा है fifty nine thousand. Fifty nine thousand price यानी कि अगर मैं उसको कन्वर्ट कर दूँ इंडोनेशियन से इंडियन करेंसी में तो वो लगभग लगभग तीन सौ रुपये से थोड़ा बहुत कम ही होगा, वो लगभग दो सौ नब्बे रुपये के आसपास आएगा। अब इसके प्रोडक्ट में देखें तो इन्होंने कुछ क्लेम कर रखा था कि 300 प्लस फॉलोअर्स पंद्रह हज़ार रुपये में, यानी कि पचहत्तर रुपये I N R में। तो मैंने एक्चुअली थाउजेंड प्लस फॉलोअर्स वाला जो कि फिफ्टी फोर के है, यानी कि लगभग दो सौ सत्तर अस्सी रुपये प्लस इसमें कुछ डिलीवरी चार्जेस वगैरह मिला के कुछ जो भी था टैक्स वगैरह मिला के लगभग तीन सौ रुपये के आसपास पड़ा था। और उसके बाद जो इनको मैंने, इन्होंने डिटेल में मुझसे Instagram आईडी मांगा था जो कि प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ था। तो उस टाइम जो मेरा Instagram पेज जो मैंने आपको दिखाया उसकी जो आईडी थी Vikas Jha zero zero one नाम से थी और इसी नाम से एक्चुअली मेरा एक्चुअल यूट्यूब चैनल भी चलता है। तो ये Instagram आईडी सिर्फ और सिर्फ मैंने इसी पर्पज़ के लिए बनाई थी। जो एक्चुअल में मेरी Instagram आईडी है वो डिफरेंट है। तो यहाँ पे देखोगे इन्होंने मेरे को बताया कि ठीक है आपकी जो ये ले लिया गया है रिक्वेस्ट और ये प्रोसेस हो जाएगा। और इन्होंने एक्चुअली मेरे से स्क्रीनशॉट मांगा था। अगेन जो कॉन्वर्सेशन है वो इंडोनेशियन लैंग्वेज में है। इनफैक्ट मेरे को भी इंडोनेशियन लैंग्वेज इतनी ज़्यादा नहीं आती है, तो मैंने ये पूरी की पूरी कॉन्वर्सेशन जो गूगल ट्रांसलेट से ट्रांसलेट करके उनको रिप्लाई दिया था। तो यहाँ पे अगर मैं इस वाले स्क्रीनशॉट को खोलूँ तो आप देखोगे कि जब मैंने उनको भेजा था तो उस टाइम पे मेरे सिर्फ दस फॉलोअर्स थे, वन फॉलोइंग था और जो मेरे एक भी पोस्ट नहीं थे। फिर जब मैंने उसके बाद उनको भेजा तो उन्होंने मेरे को बोला ठीक है आपकी जो रिक्वेस्ट ले ली गई है, दो से चार दिन में ये पूरा प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो कुछ जो रूल्स हैं फॉलोअर्स के वो बताए हुए थे। उसके बाद लगभग मुझे दो से I think पहले दिन कुछ नहीं हुआ था, लेकिन जो दूसरे से दूसरे और तीसरे दिन में धीरे धीरे जो नोटिफिकेशन आना शुरू हो गया कि बहुत सारे लोग जो हैं पेज को फॉलो कर रहे हैं। तो I mean again this was too much कि आप इस टाइप के जो फेक जो फॉलोअर्स वगैरह भी ख़रीद सकते हो। अगेन अब मैं इस पे आता हूँ तो बात करते हैं जो नंबर ऑफ़ जो फॉलोअर्स थे। तो इसमें फॉलोअर्स आप देखोगे, फॉलोअर्स ऐसा नहीं है कि ये फेक है या बॉट अकाउंट है। जो बहुत से फॉलोअर्स हैं वो ऐसे फॉलोअर्स हैं जो कि एक्चुअल में रियल अकाउंट है और उनके भी बहुत से फॉलोअर्स हैं। और इनफैक्ट कुछ ऐसे अकाउंट्स हैं जो कि या तो नए अकाउंट ओपन हुए थे या कुछ ऐसे अकाउंट है जो कि एक्चुअल में you know उन्होंने बहुत सारी फैमिली पोस्ट कर रखी है। तो वो वो लिटरल में अगर आप देखोगे तो आपको लगेगा वो जेन्युइन अकाउंट है। नॉट ओनली लगेगा, वो एक्चुअल में जेन्युइन अकाउंट है। तो वो कैसे मतलब उन लोगों की आईडी को यूज़ करके इनको जो है डिफरेंट Instagram पेजेस वगैरह फॉलो करवाए जाते हैं। तो वो इसलिए होता है कि आपने देखा होगा कि आप बहुत से फेसबुक वगैरह या फिर Instagram वगैरह या किसी और वेबसाइट के जो थर्ड पार्टी वेबसाइट वगैरह पे जाके बहुत सी ऐसी एप्लीकेशन होती है जो आपको बोलोगी आपका हॉरोस्कोप देख लो या ये देख लो या कुछ फ़न गेम्स वगैरह होती हैं। तो उस गेम्स पे जब आप उस पर साइन अप करते हो तो वो आपको बोलते हैं या तो आप अपना जो है गूगल अकाउंट से या फेसबुक अकाउंट से या फिर Instagram वगैरह से आप साइन अप कर सकते हो। तो जब एक्चुअली आप ऐसी कुछ जो है जो कि मैं क्या बोलूँ इसके लिए मेरे पास कुछ शब्द नहीं है, तो बेसिकली जो स्कैम साइट में अभी इनको बोलता हूँ कि स्कैम वेबसाइट होती है, तो उनका जो मेनली टारगेट ये रहता है कि आपसे जो आपके जो ये सोशल मीडिया अकाउंट्स है उसका ऑथोराइजेशन ले लेना और उसके बाद ये अपना जो है इन्वेंट्री यानी कि डेटाबेस प्रिपेयर करते हैं ऐसे यूज़र्स की जिनके जिनका इनके पास एक्चुअली ऑथोराइजेशन रहता है सोशल मीडिया अकाउंट वगैरह यूज़ करने के लिए। अगेन जो एंड यूज़र होता है उसको इस बात की कोई भी अवेयरनेस नहीं होती है, तो I am sure जो ये जितने भी ये 1200 फॉलोअर्स थे इनको कोई आइडिया नहीं है कि ये इनके आईडी यूज़ करके बहुत से डिफरेंट जो है पेजेस फॉलो किए जा रहे हैं। तो जब ये सुबह उठ के देखते होंगे तो इनके जो नंबर ऑफ फॉलोइंग होंगे वो बढ़ जाते होंगे। और अगेन जो ये ये चीज़ें हैं ये सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ ताकि जो स्टूडेंट्स हैं जो एक्चुअली पेजेस ख़रीद रहे हैं अपना जो बिज़नेस प्रमोट करने के लिए, तो वो टूल आता है एक Instagram फेक ऑडिट टूल करके, तो गूगल पे उसको बस सर्च करो Instagram फेक ऑडिट टूल और आपके जो बहुत से ऐसे सर्विस प्रोवाइडर मिल जाएंगे जो एक्चुअली में किसी भी Instagram पेज या किसी भी यूट्यूब चैनल को आप देख सकते हो कि उसमें जो एक्चुअल यूज़र्स कितने हैं प्लस फेक यूज़र्स कितने हैं। अगेन इनफैक्ट उनकी भी जो इन टूल्स को की भी एक्यूरेसी इतनी हाई नहीं होती है, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया यहाँ पे भी जो फॉलोअर्स हैं बहुत सारे फॉलोअर्स एक्चुअल में जेन्युइन फॉलोअर्स हैं, लेकिन फिर भी जो वो एल्गोरिदम है वो बहुत सी चीज़ों पे काम करता है। जैसे कि वो चेक करता है कि ये जो यूज़र्स हैं उनका एंगेजमेंट रेट क्या है या वो किसी और के फॉलो जो पोस्ट वगैरह में कितने एक्टिव रहते हैं, तो उन सब बेसिस पे जो वो टूल जो है लगभग लगभग आपको ऑन एन एवरेज थोड़ा बहुत आइडिया दे देगा कि जो भी आपके अकाउंट्स हैं जो आप ख़रीदने वाले हो वो एक्चुअल में रियल अकाउंट्स हैं कि नहीं है। तो अगेन इस वीडियो के थ्रू मेरा जो uh, किसी भी कंपनी को स्पेशली जो यहाँ पे ऑनलाइन ई कॉमर्स वेबसाइट वगैरह पे चल रही है, मुझे उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और I think वो अगर वो चला रहे हैं इतनी बड़ी ई कॉमर्स वेबसाइट पे तो I think hopefully उनके पास ऑलरेडी जो लीगल राइट्स वगैरह होंगे इन चीज़ों को प्रमोट करने के लिए। और I don't know, मैंने कोशिश की कि अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट वगैरह पे भी देखूं कि क्या अमेज़ोन और फ्लिपकार्ट वगैरह पे भी ऐसे फेक फॉलोअर्स वगैरह ख़रीदने के ऑप्शन हैं। तो एटलीस्ट ये जान के खुशी हुई कि जो उन वेबसाइट्स पे ऐसे फेक फॉलोअर्स वगैरह ख़रीदने की ऑप्शन नहीं थी। तो इंडिया में जितने भी ऐसे जो स्कैम चलते हैं या फेक फॉलोअर्स वगैरह ख़रीदने के लिए, वो या तो आपको डायरेक्टली फेसबुक एड्स वगैरह में दिखेंगे या तो आपको Instagram एड्स में दिखेंगे, या जो है अगर आप गूगल वगैरह में कुछ कीवर्ड से सर्च करते हो जैसे Instagram followers, तो आपको ऐसी एड्स आराम से ऊपर जो है टॉप पे दिख जाएंगी। तो मोस्टली ये क्या करते हैं, ये एडवर्टाइज एडवर्टाइजमेंट रन करते हैं ताकि नए नए जो यूज़र हैं उनको ग्रैब कर सके और उनको जो फेक फॉलोअर्स वगैरह प्रोवाइड कर सके।
तो एक्चुअली जितना भी मैंने अब तक बोला, ये लगभग दो से तीन स्कैम और और इनफैक्ट not only दो से तीन, बहुत सारे डिफरेंट स्कैम इसी पे चलते हैं। और लेकिन इस वीडियो से आपको आइडिया लग गया होगा कि लगभग जो स्कैम का रेट है या जो भी आपको लगता होगा कि आपके जो सेलिब्रिटीज़ वगैरह है वो कितने ट्रू हैं, कितने ट्रू नहीं है। तो ठीक है, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।